सब्सक्राइब कीजिए Unique Engineering Tips channel को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hi guys, how are you? Welcome back to my YouTube channel Unique Engineering Tips.
Hi guys, how are you? It's me Navaid again. Welcome back to my YouTube channel Unique Engineering Tips. So कल हमारा जो जो water supply and waste water engineering का सिलेबस वो कंप्लीट हो गया था। तो इस लेक्चर में आपको वो थर्टी परसेंट सिलेबस में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इसमें हम उन पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट्स मैंने जो है होल सिलेबस से ड्राइव किए हुए हैं। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगी। इसके अलावा नेक्स्ट जो मैं कंस्ट्रक्शन प्लानिंग एंड मैनेजमेंट वाला सब्जेक्ट जो है स्टार्ट करने जा रहा हूँ, क्योंकि उसकी वीडियोज़ मैंने ऑलरेडी कुछ पोस्ट कर दी है। तो उसको मैं विद इन थ्री और फोर डेज जो है उसको भी मैं कंप्लीट कर दूंगा। अप टू टेंथ मार्च उसको मैं कंप्लीट कर दूंगा। तो मेरा टारगेट जो है ट्वेंटी फिफ्थ मार्च तक मैं थ्योरी सब्जेक्ट जो है भी ट्वेंटी फिफ्थ मार्च तक मैं आपको सारे कंप्लीट करवा दूंगा। जैसे हमारे पास इरिगेशन है, अभी इसमें हमारे पास रिमेनिंग है irrigation, highway engineering, railway engineering, ये तीन सब्जेक्ट्स हैं, इनको मैं ट्वेंटी फिफ्थ मार्च तक आपको कंप्लीट करवा दूंगा। उसके बाद जो हमारे पास टाइम बचेगा ट्वेंटी फिफ्थ मार्च के बाद अप्रैल पूरा महीना हम चार सब्जेक्ट्स में लगाएंगे। तो ये हमारे पास नंबर ऑफ डेज हमारे पास थर्टी सिक्स डेज बन रहे हैं ऑलमोस्ट। इन थर्टी सिक्स डेज में हम सिर्फ चार सब्जेक्ट्स को कवर करेंगे। हमारे पास आरसीसी हो गया, जियोटेक हो गया, फ्लूइड हो गया और स्ट्रक्चर हो गया। तो मेरी स्ट्रेटजीज यही है कि हम इन सब्जेक्ट्स को लास्ट में इसलिए कर रहे हैं, मैंने पहले भी आपको डिस्कस करा दिया है कि इनसे हम इनको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, अच्छे से करेंगे, इनकी इन वेटेज भी ज़्यादा है और <clears throat> जो है इनको लास्ट में करने से बेनिफिट ये है कि इनका फ्रेश फ्रेश रहेगा, तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए वो बेटर रहेगा। उसके बाद जो बाकी टाइम हमारे पास बचेगा, जो हमारे पास फर्स्ट वीक या जो अगर हमारे पास ट्वेंटी फिफ्थ मई के बाद ही पेपर हुआ तो जो रिमेनिंग ट्वेंटी डेज़ हैं उन ट्वेंटी डेज़ में आपको मैं सिर्फ पूरे के पूरे सब्जेक्ट्स में से फिर होल जो है मॉक टेस्ट हम बनाते जाएंगे, उन मॉक टेस्ट का हम सॉल्व भी करते रहेंगे। उससे आपको मैं क्या करूँगा, पर सब्जेक्ट के फिर हंड्रेड टू हंड्रेड ऑब्जेक्टिव सॉल्व करेंगे। फिर जब वो भी हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो हम क्या करेंगे, पूरे फाइनल जो है ओवरऑल सब सिलेबस में से हंड्रेड टू हंड्रेड जो है ऑब्जेक्टिव्स निकाल के उनको हम सॉल्व करते जाएंगे। तो ये हमारे लिए बेटर रहेगा कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए उनको हम एग्जाम से पहले सॉल्व करते रहेंगे। हर दिन में मैं आपको हंड्रेड टू हंड्रेड ऑब्जेक्टिव की वीडियो जो है पोस्ट करता रहूँगा, तो उससे आपका सारा का सारा सिलेबस जो है रिवाइज होता जाएगा। तो सिलेबस कंप्लीट करने की आप वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी, इसकी आप टेंशन मत लो, आप बस स्टडी पे फोकस दो। मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि मैं आपको सिर्फ सिलेबस कंप्लीट ही नहीं करवाऊंगा, रिवाइज भी करवाऊंगा, और एक नहीं बल्कि मैं तीन चार पाँच छः बार आपको सिलेबस को रिवाइज करवाऊंगा। It's my warranty. बस मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, आपकी आपके प्यार की ज़रूरत है। आप बस मुझे ऐसे प्यार करते रहें, तो बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिलेबस को कंप्लीट करना वो मेरी है। सो चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। So let's start the video. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं या जिनको हम कह सकते हैं थर्टी परसेंट सिलेबस जो मैंने आपसे प्रॉमिस किया वो इसमें डिस्कस करेंगे। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट हमारे पास जाता है वो है पॉपुलेशन फॉरकास्टिंग का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें इसके न्यूमेरिकल्स जो हैं वो मैंने आपको सॉल्व करवाए हैं हर मेथड से, incremental increase method, geometric increase method, हमारे पास सिंपल जो अर्थमेटिक मेथड था। <clears throat> तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन जिन पॉइंट्स अब यहाँ पे मेरे पास कुछ ऐसे पॉइंट्स लिखे हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है, तो आप बस उन्हीं पॉइंट्स पे फोकस देना जिनको मैं मार्क करूंगा यहाँ पे।
तो पहला आ गया इसमें पॉपुलेशन फॉरकास्टिंग का, इस पर आपने अच्छे से फोकस देना, इनके फार्मूलाज वगैरह यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो अभी इनको बताने की जरूरत नहीं, मेरा सिर्फ काम है इसमें आपको उन पॉइंट्स को मार्क करवाना जो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें मैंने दो पॉइंट्स लिखे, अर्थमेटिक मीन मेथड और ज्योमेट्रिक इंक्रीज मेथड। फिर तीसरा आ जाता है हमारे पास इंक्रीमेंटल इंक्रीज मेथड, क्योंकि न्यूमेरिकल्स जो है इन्हीं तीन फार्मूलाज पे आते हैं, बाकी जो है वो थ्योरेटिकल पोर्शन वाले। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास जाता है पीएच वैल्यू ऑफ वाटर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की पीएच वैल्यू ऑफ वाटर होती है किसके बराबर हमारे पास पीएच वैल्यू होता है pH plus POH is equal to fourteen. अब देखो पीएच वैल्यू जो है मैक्सिमम फोर्टीन होती है और मिनिमम हमारे पास कितनी होती है, जीरो होती है। तो उसके बाद ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है तीसरा भी, ब्लू बेबी सिंड्रोम। अब मैक्सिमम बच्चों में जो है आजकल बीमारी पाई जाती है ब्लू बेबी सिंड्रोम, तो ये किसकी वजह से आता है, जब नाइट्रेट की कंसंट्रेशन पानी में ज़्यादा हो जाती है तो उसकी वजह से ये सिंड्रोम पाया जाता है। और nitrites the colour is developed by adding. अगर हमने ये फाइंड आउट करना है कि पानी में नाइट्राइट्स की कंसंट्रेशन है या नहीं, तो उसके लिए हम जो कलर ऐड करते हैं वो वो कौन सा है, sulphonic acid and naphthalene solution को हम ऐड करके पानी में इसका आइडेंटिफाई करते हैं कि whether the nitrites is absent or present. तो नाइट्रेट के लिए दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट भी और फिफ्थ पॉइंट भी। नाइट्राइट्स के लिए जो है सल्फोन्यूक्लिक एसिड या हेफ्थमाइन है, और नाइट्रेट्स के लिए जो है इसमें क्या किया जाता है कि phenol sulfonucleic acid and potassium hydroxide, इसको ऐड करके हम पानी में आइडेंटिफाई करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट इसमें आ जाता है हमारे पास टोटल हार्डनेस। अब देखो पानी में हार्डनेस जो आती है वो किसकी वजह से आती है, वो जनरली दो टाइप की हार्डनेस होती है, एक हमारे पास परमानेंट हार्डनेस आती है और एक टेम्परेरी हार्डनेस आती है। टेम्परेरी हार्डनेस तो हम आराम से इसको बॉइलिंग वाइलिंग से रिमूव कर सकते हैं, लेकिन परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने के लिए हमें कुछ अलग प्रोसेस वगैरह करने पड़ते हैं। तो टोटल हार्डनेस हमारे पास किसी वजह से आती है, carbonate hardness plus non carbonate hardness, मतलब कुछ हार्डनेस हार्डनेस कार्बोनेट की वजह से होती है और कुछ नॉन कार्बोनेट की वजह से होती है, तो दोनों को मिला के हमारे पास बनती है कार्बो ये टोटल हार्डनेस। अब टेम्परेरी हार्डनेस किसकी वजह से होती है, it is cause due to the presence of bicarbonates and carbonates of calcium and magnesium से। और परमानेंट हार्डनेस हो जाती है sulphide and chlorides of calcium and magnesium की वजह से, यहाँ पर मैंने लिखा भी है। अब हमारे पास जो है परमानेंट हार्डनेस जो है इसको हम नॉन कार्बोनेट हार्डनेस भी कहते हैं, it is also known as non carbonate hardness. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें आ जाता है hardness have no impact on human health. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हार्डनेस से हमारी ह्यूमन हेल्थ पे कोई भी जो है इंपैक्ट नहीं पड़ता है। इसका सिर्फ हम कह सकते हैं कोरोजन ऑफ बॉयलर्स वगैरह काज कर सकता है, या लॉन्ड्री एक्सपेंसेस वॉशिंग वगैरह के लिए यूज़ करेंगे तो लेदरिंग ऑफ सोप उसमें नहीं होता है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम वगैरह काज कर सकते हैं, या कोरोजन ऑफ बॉयलर्स वगैरह, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोनों। उसके बाद सेवन पॉइंट जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर हमने जीरो हार्डनेस अचीव करनी होगी तो हम किससे अचीव करते हैं, it is achieved by ion exchange treatment method या zeolite process और बेस एक्सचेंज ट्रीटमेंट। ये तीनों मेथड से हम ये कर सकते हैं, जीरो हार्डनेस अचीव कर सकते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका भी। उसके बाद नेक्स्ट इसमें आ जाता है नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे पास सिलेबस में है वो हमारे पास है पॉइंट नंबर फिफ्टीन। इसमें यह है कि पैथोजेंस आर रिमूव्ड। ये तो आपको पता है कि जो भी हमारे पास पैथोजेंस हैं उनको हम क्लोरिनेशन से ही रिमूव करते हैं। उसके बाद हम एक्टिवेटेड कार्बन हम किसको कहते हैं, एक्टिवेटेड कार्बन क्या है कि एक special type of treated carbon है which have ability of absorbing impurities, sewage, gases, liquids etcetera because of its high surface area of high surface area to volume ratio, it can be used for removing odour and taste from drinking water. तो एक्टिवेटेड कार्बन जो है क्या होता है कि special type of treated carbon होता है, इसमें एबिलिटी होती है कि इम्प्योरिटीज को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसको हम जनरली जो ऑर्डर वगैरह या टेस्ट वगैरह पानी में प्रेजेंट होता है तो उस चीज़ को रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। उसके बाद जो है ये सेवनटीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि chlorine dioxide is 2.5 times stronger than chlorine. जो क्लोरीन डाइऑक्साइड होता है तो वो क्या होता है, 2.5 टाइम्स होता है स्ट्रॉन्गर देन क्लोरीन। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास ये नाइनटीन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the disinfection efficiency of treated water is reduced by increased pH value. अब देखो अगर हमने क्या करना है, डिसइंफेक्शन एफिशिएंसी जो है ट्रीटेड वाटर की, अगर हमने उसको क्या करना है, रिड्यूस करना है, तो उसको हम क्या करेंगे, उसकी पीएच वैल्यू को इंक्रीज कर देंगे। उसके बाद नाइन ट्वेंटी पॉइंट आ जाएगा हमारे पास, use of coagulants result in reduction of pH of the treated water. जब हम क्या करते हैं कि कोगुलेंट्स ऐड करते हैं पानी में, उससे क्या हो जाता है कि हमारे पास पीएच वैल्यू जो है वाटर की वो क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है। अब कोगुलेंट्स हम कुछ कोई भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है most effective form of chlorine, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, H O C I, chemical नाम मुझे पता नहीं क्या है कि it is eighty percent more reactive than O C I negative, तो ये इससे 80% जो है स्ट्रॉन्गर है। उसके बाद जो है methods to remove hardness, hardness को रिमूव करने के लिए हम कितने मेथड से इसको रिमूव कर सकते हैं। अगर हमारे पास टेम्परेरी हार्डनेस होगी, जैसे तो टेम्परेरी हार्डनेस को हम सिंपली बॉइलिंग या लाइम एडिशन प्रोसेस से जो है इसको रिमूव कर सकते हैं, लेकिन परमानेंट हार्डनेस को जियोलाइट आयन एक्सचेंज मेथड या लाइम सोडा प्रोसेस या डीमिनरलाइजेशन मेथड से हम क्या कर सकते हैं, इस हार्डनेस को रिमूव कर सकते हैं। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बाद हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है B O C O D B O D. ये बड़ी बार जो है पेपर में इसका क्वेश्चन आया हुआ कि सी ओ डी किसको कहते हैं, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अब ये होता क्या है, it is used for the decomposition of both biodegradable and non biodegradable compounds. अब देखो हमारे पास जो वेस्ट होता है, वेस्ट हमारे पास दो टाइप के होते हैं जनरली, या तो बायोडिग्रेडेबल होता है या फिर नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। जो डिकम्पोज हो जाएगा उसको हम बायोडिग्रेडेबल कहेंगे, जो डिकम्पोज नहीं होगा जैसे प्लास्टिक वगैरह हमारे पास आता है नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो हम क्या करते हैं कि उस वेस्ट में कुछ एडिशन ऑफ ऑक्सीजन करते हैं। अब आप, आपको पता है बैक्टीरिया हमारे पास दो टाइप के होते हैं, एनारोबिक और एरोबिक। अब एनारोबिक जो है जो in the absence of oxygen survive करते हैं और एरोबिक जो है in the presence of oxygen survive करते हैं। तो अब जिन उन बैक्टीरियाज को सर्वाइव करने के लिए उनको ऑक्सीजन चाहिए एरोबिक, अब एरोबिक बैक्टीरियाज हमें हेल्प करते हैं वेस्ट को डिग्रेड करने में। अब उनको सर्वाइव करने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होती है, तो हम क्या करते हैं एक्सटर्नली जो है उस वेस्ट में ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से एरोबिक बैक्टीरिया जो है सर्वाइव कर सकें और वो, वो सर्वाइव करेंगे तो वेस्ट को डिग्रेड कर देंगे। तो it is a chemical oxygen demand, it is use for the decomposition. अब इसको हम चाहे हमारे पास वेस्ट बायोडिग्रेडेबल है या नॉन बायोडिग्रेडेबल है, दोनों के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अब बीओडी क्या होता है, ये भी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होती है, but it is use only for the decomposition of biodegradable organic compound. इसको हम नॉन बायोडिग्रेडेबल के लिए उसको हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, ये बायोडिग्रेडेबल के लिए इसको हम यूज़ करते हैं। ये पॉइंट जो मैंने यहाँ पे लिखा, it's most important point. Examination point of view से सबसे ज़्यादा पॉइंट ये पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा इसमें कंसंट्रेशन किसकी होती है। सो हमारे पास केमिकल ऑक्सीजन डिमांड सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड उससे कम, फिर सबसे कम जो हमारे पास होती है टोटल ऑर्गेनिक कार्बन, ये सबसे कम होता है। तो ये रिलेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका।
नेक्स्ट पॉइंट इसमें आ जाता है to determine the pollution status of the river the rapid test is used to find the content of dissolved oxygen by using multimeter. Most important point है इसका भी कि अगर हमने रिवर में पोल्यूशन चेक करना है उसमें कितना डिजॉल्व ऑक्सीजन का कंटेंट है तो मल्टीमीटर से हम उसको फाइंड आउट कर सकते हैं।
उसके बाद अगर हमने बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड को फाइंड आउट करना होगा, ये न्यूमेरिकल है नहीं हमारे पास, लेकिन अगर चलो बाई चांस कभी आ गया, इनिशियल डिजॉल्व ऑक्सीजन में से फाइनल डिजॉल्व ऑक्सीजन को माइनस कर देना, इंटू इसको करना है डाइल्यूशन फैक्टर, ये वैसे सिलेबस में नहीं है। उसके बाद स्टैंडर्ड बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि स्टैंडर्ड बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड कितनी होती है। फाइव डिग्री सेल्सियस पे अगर हम देखेंगे सिक्सटी एट परसेंट होती है, और टेन डिग्री सेल्सियस पे हमारे पास कितनी होती है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, नाइन्टी परसेंट होती है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आ गया, the minimum dissolved oxygen content in P P M in a river necessary for the survival of aquatic life, most important point है। तो मिनिमम कितना होना चाहिए उनमें जो डिजॉल्व ऑक्सीजन कंटेंट वो हमारे पास उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, फोर, इट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जिसमें आ जाता है हमारे पास, the drop manholes are provided in the sewage system when there is a change in the elevation of the ground level. ये भी ये हमने पीछे भी डिस्कस कर लिया था कि ड्रॉप मैन होल्स को हम जनरली वहाँ पे जहाँ पे हमारे पास क्या होगा, एरिया कम होगा या कर्व्स वगैरह होंगे जहाँ पे हम मैन होल को प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, चेंज ऑफ ग्रेडियंट होगा या फिर कर्व्स वगैरह के केस में हम करते हैं ड्रॉप मैन होल्स को प्रोवाइड करते हैं। अब फोर्टी पॉइंट आ गया हमारे पास, crown corrosion in a reinforced concrete sewer is caused due to H two S. कि अगर हमारे पास जो रेनफोर्स्ड सीवर होगी उसमें जो कोरिजन काज होता है वो किसकी वजह से होता है, क्रॉन किसको कहते हैं, जो टॉप मोस्ट पॉइंट होगा सीवर का, तो उसमें जो कोरिजन काज होता है वो किसकी, किसकी, किसकी वजह से होता है, एच टू एस की वजह से होता है। उसके बाद नेक्स्ट फोर्टी वन पॉइंट, ये भी इंपॉर्टेंट है, trickling filters are used to remove the organic matter present in in the sewage. तो ट्रिकलिंग फिल्टर्स को हम किस लिए यूज किया, किया जाता है, जो ऑर्गेनिक मैटर है सीवेज में प्रेजेंट उनको रिमूव करने के लिए हम ट्रिकलिंग फिल्टर्स का यूज करते हैं। पॉइंट आ जाएगा हमारे पास, secondary settling tank contains a large concentration of highly active aerobic micro organism which is known as activated sludge. अब देखो जो भी सेकेंडरी ट्रीटमेंट हम देते हैं सीवेज को, वो जनरली हम स्लज को ट्रीट करने के लिए ही यूज करते हैं। तो इसमें भी यही कहता है कि this secondary settling tank contains a large concentration of highly active aerobic micro organism which is known as activated sludge. तो उनको हम क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। Trickling, trickling filters are used to remove the biochemical oxygen demand from the sewage as it is a bio oxidation process. तो ट्रिकलिंग फिल्टर से हम क्या कर सकते हैं कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड को भी रिमूव कर सकते हैं अप टू सम एक्सटेंट, ये क्योंकि एक बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस है ट्रिकलिंग फिल्टर्स। उसके बाद जो है नेक्स्ट पॉइंट इसमें जाता है, the main constituents of gas generated during the anaerobic digestion of sewage digestion are carbon and methane, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें जाता है, presence of excess nitrates in river water indicates past pollution of water with sewage. अगर हमारे पास रिवर वाटर में एक्सेस नाइट्रेट प्रेजेंट होगा तो वो इंडिकेट करता है past pollution of water with sewage. Free ammonia, अब फ्री अमोनिया जो है कि ये क्या इंडिकेट करता है, अगर हमारे पास अमोनिया की कंसंट्रेशन ज़्यादा है पानी में तो it indicates very first stage of decomposition of organic matter, कि हमारे पास जो जो ऑर्गेनिक मैटर है उसकी फर्स्ट स्टेज जो है डिकम्पोजिशन की वो स्टार्ट हो गई है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास जाता है albuminoid nitrogen. It indicates quantity of nitrogen present in sewage before the decomposition of organic matter is started. तो ये इंडिकेट ये करता है कि हमारे पास कितनी क्वांटिटी ऑफ नाइट्रोजन प्रेजेंट है सीवेज में before the decomposition of organic matter is started, जब हमारे पास ऑर्गेनिक मैटर की डिकम्पोजिशन स्टार्ट होगी। उसके बाद नाइट्राइट्स, नाइट्राइट्स क्या इंडिकेट करता है, presence of partially decomposed organic matter. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैंने जिनको सिर्फ ये पॉइंट लिखे हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है नाइट्रेट्स प्रेजेंट होंगे तो it indicates the presence of fully oxidise, ये पार्शियली डिकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर और ये फुली ऑक्सीडाइज ऑर्गेनिक मैटर को इंडिकेट करता है। Indicates the most stable form of nitrogenous matter past pollution. तो इसकी वजह से हमारे पास जो पोल्यूशन जो अभी हमने यहाँ पे पढ़ा कि पास्ट पोल्यूशन जो रिवर्स वगैरह में कॉज होता है किसकी वजह से होता है, नाइट्रेट्स की वजह से ही होता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें जाता है forty six point, chlorine is sometime used in sewage treatment to avoid buckling of activated sludge. कभी कभी हम क्या करते हैं कि हमारे पास जो सीवेज ट्रीटमेंट में भी हम क्लोरीन का यूज करते हैं to avoid buckling of activated sludge. Buckling sludge means, buckling sludge का मतलब क्या होता है कि which have poor settling characteristics, कि जब हमारे पास स्लज जो है सेटल डाउन नहीं होगा at the bottom of the sedimentation tank, उस वक्त हम क्या करेंगे कि हम क्लोरीन को ऐड करते हैं। Filamentous micro organisms are responsible for buckling, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अगर हमारे पास अब बकलिंग किसकी वजह से होती है, यहाँ पे वो बकलिंग, वो कॉलम वाली बकलिंग आप मत समझ लेना, यहाँ पे बकलिंग ये मतलब है कि हमारे पास जो स्लज है उसमें जो सस्पेंडेड मैटर है वो सेटल डाउन नहीं हो रहा है at the bottom of the sedimentation tank. अब ये बकलिंग काज किसकी वजह से होती है, फिलामेंटेनियस माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होती है। It's most important point examination point of view से। उसके बाद हमारे पास thickening of sludge. Thickening of sludge का मतलब क्या होता है कि separation of water by flotation और ग्रेविटी, कि हमारे पास जब पानी जो है उससे सेपरेट हो जाएगा वेस्ट से या सीवेज जो भी हमारे पास होगा, किसकी वजह से, फ्लोटिंग या ग्रेविटी एक्शन की वजह से, तो उसको हम क्या कहते हैं, थिकनिंग ऑफ स्लज कहते हैं। Conditioning of sludge, conditioning of sludge का मतलब होता है separation of water by heat और केमिकल ट्रीटमेंट। अब देखो दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। थिकनिंग का मतलब होता है कि जब बाई ग्रेविटी या बाई फ्लोटेशन अगर वो पानी अलग होगा सीवेज से तब उसको हम थिकनिंग कहेंगे। तो कंडीशनिंग का मतलब होता है कि बाई हीट या कंबाइन केमिकल ट्रीटमेंट की वजह से जब पानी रिमूव होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, conditioning of sludge. Most important point है। सो, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास जो इसमें आता है हमारे पास है the dominating micro organisms in an activated sludge process reactor are aerobic heterotrophs की जो भी हमारे पास डोमिनेटिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस में वो हमारे पास क्या है, एरोबिक हेटेरोट्रॉप्स है। फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें जाता है the amount of oxygen generated in KG while completely oxidising one KG of C H four to the end product is two point seven five KG. Most important point है कि जब हम क्या करेंगे, कितनी अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन जनरेट होगी जब हम क्या करेंगे एक के जी ऑफ मीथेन को कंप्लीटली उसको ऑक्सीडाइज करेंगे तो two point seven five K G उसमें जनरेट होती है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें जाता है हमारे पास इंसिनरेशन। इंसिनरेशन का मतलब क्या होता है कि जो भी वेस्ट है उसको जलाना at a temperature of at high calorific value, generally 815 degree पे जो हम वेस्ट को हम बर्न करते हैं उसको हम कहते हैं incineration. It can be adopted when the calorific value of municipal solid waste are high, जब उसकी कैलोरिफिक वैल्यू हाई होगी तभी हम उसको बर्न करते हैं। उसके बाद लैंडफिल हम किसको कहते हैं, landfill can be adopted when the density of municipal solid waste is low. तो लैंडफिलिंग में हम वेस्ट को कब डालते हैं, जब उसकी कैलोरिफिक वैल्यू लो होगी, और जल उसको इंसिनरेशन जला जलाते कब हैं, जब उसकी कैलोरिफिक वैल्यू हाई होगी। तो उस हिसाब से हम डिपेंड करते हैं कि उसको हम कहाँ डालें, वेस्ट को डिस्पोज कहाँ करें। कंपोस्टिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड जो है कॉमन टर्म है म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में। Composting can be adopted when the municipal solid waste contains high organic content. जब हमारे पास हाई ऑर्गेनिक कंटेंट होगी तब उसको हम क्या करेंगे, ये भी एक डिस्पोजिंग प्रोसेस है। बाद नेक्स्ट इसमें जो पॉइंट है हमारे पास टू प्राइमरी एयर पोल्यूटेंट्स की एयर को पोल्यूट करने के लिए हमारे पास जो मेन दो इंपॉर्टेंट एयर पोल्यूटेंट्स हैं वो कौन कौन से, एक सल्फर डाइऑक्साइड एंड हाइड्रोकार्बन है।
उसके इसमें सिलेबस में हमारे पास एयर पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइसेस की हमारे पास जो एयर पोल्यूशन है उनको उसको कंट्रोल करने के लिए किन किन डिवाइसेस का हम यूज़ करते हैं। That are use to remove the very fine particles from the flue gases are ESP and fabric filter. E stands for electrostatic precipitator. उसके बाद SO2, जो हमारे पास SO2 है ये क्या काज करता है? It cause pain while taking deep breaths, coughing, throat irritation, breathing difficulties वगैरह वगैरह। ये एयर पोल्यूशन वाले पार्ट में है क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा इसमें नॉइज एंड एयर पोल्यूशन वगैरह भी था, तो वो मैंने वहाँ पे वीडियोस में कवर नहीं किया था क्योंकि उसमें उतना पढ़ने का खास नहीं था। तो जो अब मेन मेन पॉइंट्स आपको मैं यहाँ पे उनके उसके बता रहा हूँ कि SO2 की वजह से हमारे पास क्या प्रॉब्लम आती है, डीप ब्रीथ्स काज करता है, coughing, that throat irritation cause करता है, breathing difficulties, it it its high concentration can cause lungs function, asthma attacks वगैरह जो है ये काज कर सकता है अगर इसकी कंसंट्रेशन हाई होगी एयर में। अब CO कार्बन मोनोऑक्साइड क्या काज कर सकता है? It reduces the amount of oxygen carried by haemoglobin around the body in RBCs, red blood corpuscles हमारे पास होता है कि this results in that the nervous tissues and brain did not receive the enough supply of oxygen. तो इसकी वजह से भी हमारे पास लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम काज होती है। जितनी डिजायरेबल लिमिट है उतनी इन चीज़ों की लिमिट होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट इसमें जो पॉइंट आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो प्रोजेक्ट वाला है कि किस प्रोजेक्ट का कितना ड्यूरेशन है। जो भी हमारे पास वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट होते हैं उनके जनरली ट्वेंटी से लेकर थर्टी इनका थर्टी ईयर्स का डिजाइन पीरियड होता है। और हमारे पास जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट होता है इनका फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी ईयर्स, ये हमने डिटेल में फर्स्ट वीडियो में डिस्कस किया था। उसके बाद जो कलर आया वाटर का वो जनरली किसकी वजह से आता है? कोलाइडल इंप्योरिटीज। अब देखो इंप्योरिटीज हमने तीन टाइप की पढ़ी थी, सस्पेंडेड, कोलाइडल और डिसॉल्व। तो कलर जो है ज़्यादातर किसकी वजह से आता है? कोलाइडल इंप्योरिटीज की वजह से आता है। नेक्स्ट पॉइंट, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये हमने फिजिकल स्टैंडर्ड्स वगैरह जो है हमने पहले भी वीडियो में डिस्कस कर लिए। फिजिकल स्टैंडर्ड वाटर के क्या होने चाहिए ये भी आप देख लेना। उसके बाद केमिकल स्टैंडर्ड्स क्या होने चाहिए ये भी आप देख लेना। बायोलॉजिकल स्टैंडर्ड जो है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको अभी डिटेल में डिस्कस करने की जो है हमारे पास टाइम भी नहीं है और जरूरत भी नहीं है इनको, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए। उसके बाद next steps of water treatment. अब देखो वाटर को ट्रीट करने के लिए किन किन स्टेप्स का हम यूज़ करते हैं, ये हमने ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस किए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट ये पॉइंट भी आप अच्छे से देख लेना। स्क्रीनिंग वगैरह, वेलोसिटी किसकी कितनी होती है, प्लान सेडिमेंटेशन किससे क्या होता है, ये हमने सारा डिटेल में डिस्कस किया हुआ, तो यहाँ पे इनको अभी डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। फिर sedimentation with coagulation, filtration, filtration हमारे पास दो टाइप के आते हैं, slow sand filter, rapid sand filter, दोनों का कंपेरिजन किया है वो मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ ऑलरेडी, तो there is no need to discuss this steps right now in detail. तो डिटेल में अभी हम डिस्कस कर भी नहीं सकते, मैं आपको सिर्फ यहाँ पे और भी दे रहा हूँ किन पॉइंट्स को आपने ज़्यादा फोकस देना है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनमें क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस हैं। उसके बाद नेक्स्ट फिर वही, अब उसके बाद जो थर्ड इसमें आता है फिल्ट्रेशन में प्रेशर फिल्टर वगैरह, वो सारा भी हमने देखा है। डिसइंफेक्शन, डिसइंफेक्शन भी हमने डिटेल में किया हुआ है। लास्ट में जाता है हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर, जब हमने पानी को डिस्ट्रीब्यूट करना है उसके लिए हमारे पास हर वेल्व का क्या काम है वो हमने पढ़ा हुआ है। Sluice valve, air relief valve, check valve, ये वेल्व भी है, ये इसके कौन सा वेल्व कहाँ के लिए यूज़ किया जाता है, फायर हाइड्रेंट वेल्व, ये सारे हमने डिटेल में डिस्कस किए हुए हैं। तो ये पॉइंट, ये पॉइंट भी हमारे पास क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं सीवर। अब हम आते हैं वेस्ट मैनेजमेंट पे। तो सीवर हम होस सीवर को हम जनरली, ये होस सीवर किसकी बनी होती है, जनरली स्टोनवेयर की बनी होती है, और इसको हम किस पर्पज़ के लिए करते हैं, मतलब जो भी होस वगैरह से हमारा <clears throat> वेस्ट जनरेट होगा उसके लिए हम इसको यूज़ करते हैं। रिंगली मैंस स्केल को यूज़ किया जाता है to measure the density.
of smoke, जो हमारे पास स्मोक होगा उसको, उसकी डेंसिटी को मेजर करने के लिए हम इस स्केल का यूज़ करते हैं। अब लेटरल सीवर हमारे पास किसकी बनी हुई होती है, लेटरल सीवर, फिर हमारे पास जाती है आउटफॉल सीवर, फिर सीवर आउटफॉल सीवर, फिर ब्रांच सीवर और लास्ट पे जाती है हमारे पास मेन सीवर। तो ये हमने डिटेल में देखी हुई है। डायमीटर ऑफ सीवर हमारे पास किसका कितना होता है, ये हर टाइप की सीवर का मैंने आपको डायमीटर बताया हुआ है, तो ये पॉइंट भी हमारे पास इंपॉर्टेंट है। Self cleaning velocity of sewage to prevent settling down of sewage. Self cleaning velocity हमारे पास कितनी होनी चाहिए मिनिमम सीवर की, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, point seven five metre per second. हमारे पास सेल्फ क्लीनिंग वेलोसिटी हमारे पास स्मॉल सीवर की कितनी होनी चाहिए, at least point four metre per second. वो सेल्फ क्लीनिंग वेलोसिटी हमारे पास लार्ज सीवर होती है उनकी कितनी होनी चाहिए, ऑलमोस्ट पॉइंट पॉइंट सिक्स जो होनी चाहिए, इतनी मिनिमम होनी होनी चाहिए point six metre per second. Sewers having diameter less than sixty centimetre spigot and socket joints are used. ये हमने पहले डिस्कस कर लिया है कौन सा जॉइंट किसके लिए हम यूज करते हैं, इनको डिटेल में अभी डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। तो आप यहाँ से इनका ये मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ। कैच बेसन क्या होता है, फ्लशिंग टैंक क्या होता है, इनकी वेलोसिटीज वगैरह सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया है। होज ड्रेनेज के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, सॉइल पाइप हम कहते हैं जो ह्यूमन वेस्ट जिसमें कैरी करते हैं। वेंट पाइप का डायमीटर वगैरह कितना होना वो सारा हमने देखा है। Dose of coagulant is controlled by worm wheel से, ये इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे पास वॉर्म व्हील से करते हैं। Disinfection of swimming pool water is done by ozonization, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो हमारे पास स्विमिंग पूल वाटर है उसको हम डिसइंफेक्शन में, उसको हम जो डिसइंफेक्शन की जरूरत होगी तो हम किससे करते हैं, ओजोनाइजेशन से करते हैं। To prevent the formation of ice of chlorine kept at thirty से, जो भी हमारे पास आइस है उसको, क्लोरीन है उसको आइस फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम जनरली थर्टी एट से लेकर फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस पे हम इस इतने टेम्परेचर में उसको हम रखते हैं। Formation of ice are formed, अगर हमारे पास क्लोरीन को less than ten degree temperature पर रखेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगी, वो आइस की आइस की फॉर्म में आ जाएगी। Amount of chlorine in bleaching powder, कितनी अमाउंट ऑफ क्लोरीन जो है ब्लीचिंग पाउडर में हम डालते हैं, थर्टी फाइव से लेकर थर्टी थर्टी से लेकर thirty five percent. Cast iron pipes are joint by, ये भी हमें पता है किस किस पाइप को हम किससे ज्वाइंट करते हैं, ये सारे हमने ज्वाइंट डिटेल में पढ़े हुए हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास जाता है water leak from sewer also known as, जो भी हमारे पास सीवर से पानी वगैरह लीक होता है उसको हम क्या कहते हैं, एक्सफिल्ट्रेशन कहते हैं। उसके बाद आता है बर्निंग रॉड, ये भी हमने देखा था वो हम किस लिए यूज़ करते थे, लेवल ऑफ जो हमारे पास जो भी हम टेस्टिंग के लिए हम उसको यूज़ करते थे, ग्रेडियंट वगैरह चेक करने के लिए हम इसका यूज़ करते थे। Copper cause disease in lungs, lead lead cause blue, हाँ ये भी इंपॉर्टेंट है कि कॉपर जो है वो क्या कौन सी डिजीज करता है, वो लंग्स में डिजीज कॉज करता है, वो लेड क्या ब्लू में भी डिजीज कॉज करता है। उसके बाद sedimentation tank remove particles having, जिनकी भी स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होगी अराउंड 1.2 होगी, उनकी उन्हीं पार्टिकल्स को ये टैंक जो है रिमूव करते हैं। ये पॉइंट हमने सारे पीछे डिटेल में डिस्कस किए हुए हैं, अभी मैं सिर्फ आपको उनका ओवरव्यू दे रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जाता है फ्लक्चुएटिव, हाँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फ्लक्चुएटिव बैक्टीरिया हम किनको कहते हैं। अब देखो एनारोबिक बैक्टीरिया हम कहते हैं कि जो in the absence of oxygen में सर्वाइव करते हैं, एरोबिक होता है जो in the presence of oxygen में सर्वाइव करते हैं, और फ्लक्चुएटिव ऐसे है जो दोनों में सर्वाइव कर सकते हैं, लेकिन survive both in the presence as well as in the absence of air. Anaerobic वो हम एनारोबिक डिकम्पोजिशन ये आपको पता है, हाँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये है कि एनारोबिक डिकम्पोजिशन को प्यूट्रिफैक्शन भी कहते हैं। नेक्स्ट इसमें जाता है standards of dilution factor of waste water, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि डाइल्यूशन फैक्टर की वैल्यू हमारे पास कितनी होनी चाहिए। अगर इसकी वैल्यू जो है अबव 500 है डाइल्यूशन फैक्टर की वैल्यू, तो कोई भी ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं है पानी को। अगर थ्री हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बीच में है तो सिर्फ प्राइमरी ट्रीटमेंट जो है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कब डाइल्यूशन फैक्टर कितना होगा तो तब कौन सी ट्रीटमेंट जरूरत है। Above 500 no treatment is required. 300 और 500 के बीच में सिर्फ प्राइमरी ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड है। अगर 150 और 300 के बीच में है तो treatment such as sedimentation, screening, chemical precipitation वगैरह जरूरत है। अगर लेस देन 150 डाइल्यूशन फैक्टर है तो कंप्लीट ट्रीटमेंट की जरूरत है। I am again repeating this point is the most important point from examination point of view. उसके बाद coliform index should not exceed 1 से जो है ये वैल्यू जो है वाटर की 1 से ज़्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए। Dose of alum most important है कि हम जो एलम फटकड़ी जो हम डालते हैं, सिंपल अगर आम भाषा में बोलूंगा एलम हम फटफड़ी को कहते हैं। इसका जो केमिकल फार्मूला है Al two S O four whole thrice into eighteen H two है। तो कभी कभी इसका केमिकल फार्मूला भी पूछ लेते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका हम डोजेज जो हम रखते हैं वो पानी में कितना होना चाहिए, 15 से लेकर 75 मिलीग्राम पर लीटर। <clears throat> ये इसके बीच में वेरी करता है, 15 से लेकर seventy five, 75 milligram per litre. Average हम कितना डालते हैं, 17 मिलीग्राम पर लीटर डालते हैं। जो हम एलम डालते हैं किसके लिए डालते हैं, कोगुलेंट्स को सेटल डाउन करने के लिए, कोगुलेशन प्रोसेस को करने के लिए। उसके बाद हम देखें सीवेज। सीवेज क्या होता है कि due to more temperature dissolve oxygen content जो है गेट्स रिड्यूस्ड। जितना हमारे पास ज़्यादा टेम्परेचर होगा जो डिजॉल्व ऑक्सीजन का कंटेंट है वो रिड्यूस हो जाता है। अब फिजिकल स्टैंडर्ड्स ये भी हमने पीछे आई थिंक डिस्कस किया, टेम्परेचर कितना होना चाहिए सीवेज के, जैसे हमारे पास physical standard chemical standards water के हैं वैसे ही सीवेज के भी होने चाहिए। टेम्परेचर इनका 20 से लेकर 25 डिग्री के बीच में होना चाहिए। सीवेज का कलर हमारे पास येलोइश या ग्रे, स्टार्टिंग में इसका कलर जो होता है येलोइश या ग्रे होता है इनिशियल, इनिशियल कलर, और फाइनल कलर जो इसका क्या हो जाता है ब्लैक या ब्राउन। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर किसी के जो भी स्टैंडर्ड्स मैं आपको लिखा रहा हूँ, चाहे वो फिजिकल केमिकल स्टैंडर्ड है दोनों के, Waste water के भी और जो हमारे पास पोटेबल वाटर उसके भी। उसके बाद टर्बिडिटी इसकी कितनी होनी चाहिए, it increases by increasing the temperature of sewage. Turbidity जो है टर्बिडिटी सीवेज की इंक्रीज होती है अगर हमारा टेम्परेचर जो है सीवेज का इंक्रीज होगा। केमिकल स्टैंडर्ड्स इसके क्या होने चाहिए कि टोटल सॉलिड्स हमारे पास होना चाहिए हंड्रेड से लेकर हंड्रेड से लेकर five hundred milligram per litre. pH value जो है कितनी होनी चाहिए, अगर हमारे पास पीएच वैल्यू मोर होगी, मोर देन 7 है तब वो बेसिक है, अगर उससे कम है तो अब एसिडिक है, ये हमें पता ही है। तो जितना ज़्यादा, जितनी ज़्यादा पीएच वैल्यू होती है उतना हमारा जो है वेस्ट एल्कलाइन होता जाता है। Chloride content up to 250 milligram per litre, ये वाटर में भी उतना ही होना चाहिए। अब देखो जो टोटल सॉलिड है इसमें क्या होता है कि 99.9% पानी होता है और बाकी जो है पॉइंट वन, पॉइंट जीरो वन परसेंट इसमें क्या होता है सॉलिड होता है। उसके बाद ट्रीटमेंट ऑफ सीवेज, सीवेज को हम कैसे ट्रीट करते हैं ये भी हमने वन बाई वन डिटेल में पढ़ा हुआ है। यहाँ पे प्राइमरी ट्रीटमेंट आती है, फिर उसको हम कैसे कैसे करते हैं, इससे क्या कितनी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड रिमूव होती है, कितना इससे, ये हमने सारा डिस्कस किया है। मीडियम साइज, फाइनर साइज, ये सारी हमने स्क्रीनिंग में पढ़ा है कि मीडियम साइज कहाँ से कहाँ तक है, फाइन कहाँ से कहाँ तक है, ये सारा हमने डिटेल में किया हुआ है। अभी सिर्फ आपको मैं बता रहा हूँ कि इन पॉइंट्स को आपने डिस्कस करना है। उसके बाद जो है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास जाता है हमारे पास ग्रिड चैम्बर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी हमने पढ़ा। ग्रिड चैम्बर को हम किस लिए यूज़ करते थे, जो भी पार्टिकल्स जिनकी स्पेसिफिक ग्रेविटी अराउंड 2.65 आती थी उन पार्टिकल्स को रिमूव करने के लिए हम क्या करते थे, ग्रिड चैम्बर का यूज़ करते हैं। किस, किसकी कि, कितनी वेलोसिटी होनी चाहिए, कितना क्लीनिंग इंटरवल होना चाहिए, ये सारा हमने डिटेल में किया हुआ है। डिटोरेटर्स टैंक, ये इंपॉर्टेंट नया पॉइंट है जो हमने पीछे डिस्कस नहीं किया। अब देखो कुछ इनको हम किस लिए यूज़ करते हैं, these are, these are design to remove the particles having velocity. अब जिनकी वेलोसिटी बहुत कम होगी, अब देखो जो हमारे पास ग्रिड चैम्बर था इनमें हम उन्हीं पार्टिकल्स को रिमूव करते थे जिनकी वेलोसिटी पॉइंट, पॉइंट वन वन से लेकर point two five metre per second के बीच में होती थी।
अगर उससे कम वेलोसिटी होगी तो उसके लिए हम क्या करते हैं, डिटाइरिटस टैंक्स का यूज़ करते हैं। इनमें इसका डिटेंशन टाइम जो है जनरली थ्री से फोर मिनट्स होता था। इसका डिटेंशन टाइम जो है अप टू सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा वन, वन मिनट से भी कम ही था, ये हमने पीछे डिस्कस किया हुआ है। उसके बाद जो है इसमें <clears throat> इसकी जो डेप्थ होती है पॉइंट थ्री से लेकर थ्री मीटर के बीच में होती है। Skimming tanks important. Skimming tanks का मतलब होता है कि जो भी हम ग्रीसी आयरी चीज़ें रिमूव करने के लिए हम यूज़ करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, स्किमिंग, स्किमिंग टैंक्स का यूज़ करते हैं। फिर आता है प्राइमरी ट्रीटमेंट। प्राइमरी ट्रीटमेंट को हम क्या करते हैं, जो भी लार्ज सस्पेंडेड मैटर है उनको रिमूव करने के लिए हम यूज़ करते हैं, वो सेडिमेंटेशन टैंक्स वगैरह के थ्रू हम करते हैं। फाइनल ट्रीटमेंट में हम क्या करते हैं कि जो भी हमारे पास फाइनल ट्रीटमेंट हम देनी होगी सीवेज को बिफोर उसको डिस्पोज करने से, तो उसको हम फाइनल ट्रीटमेंट कहते हैं। It is the treatment, final treatment given to sewage before disposing. वही, वही मैंने बोला रिवर या स्ट्रीम में फेंकने से पहले जो हम फाइनल ट्रीटमेंट देते हैं वो हमारे पास फाइनल ट्रीटमेंट आता है। The peak demand of water in the Indian condition may be falls to the in the range of two point five से लेकर three times of average. Most important point है कि जो हमारे पास पीक डिमांड है वो इतने, इतने फॉल हो सकती है टू पॉइंट फाइव से लेकर थ्री टाइम्स ऑफ एवरेज के इतने फॉल हो सकती है। Nessler tube most important. Nessler tubes को भी हम किस लिए मेजर करते हैं, यूज करते हैं to measure the turbidity of water. आपने जनरली सुना होगा कि टर्बिडिटी को हम किससे मेजर करते हैं, क्या तो हमारे पास, हमारे पास मॉडर्न कमर्शियल टर्बिडिटोमीटर आता है, नेफ्लो टर्बिडिटोमीटर आता है, या फिर हमारे पास क्या होता है जैक्सन टर्बिडिटोमीटर आता है। लेकिन नेस्लर ट्यूब से भी हम टर्बिडिटी जो है वाटर की मेजर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, form of chlorine having no disinfectant property is called trichloramine. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ऐसा, ऐसी कौन सी फॉर्म है क्लोरीन की जिसमें कोई भी डिसइंफेक्टेंट प्रॉपर्टी नहीं है। क्लोरीन तो है लेकिन वो डिसइंफेक्शन नहीं कर सकता, तो ट्राइक्लोरामाइन जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसका। फ्रेश सीवेज जो है हमेशा क्या होता है, एल्कलाइन होता है, ये हमेशा आप याद रखना। फ्रेश सीवेज जो भी होगा उसका कलर जो है ग्रीन या ग्रीनिश, ग्रे या ग्रीनिश होता है और हमेशा ये एल्कलाइन होता है। For algae control the chemical is used, कि एल्गी को कंट्रोल करने के लिए हम किस केमिकल यूज का यूज करते हैं, कॉपर सल्फेट का यूज करते हैं। Most common disinfectant used in rural areas, most important है पोटेशियम परमैंगनेट, ये मैंने पहले भी आपको बोला था। उसके बाद जो है नेक्स्ट पॉइंट इसमें जाता है हमारे पास, a slow sand filter is generally put out of service for cleaning when its filter head becomes higher than 120 metre. तो ये हमने पीछे भी डिस्कस किया था कि जब इसका हेड जो है 90 और 120 के बीच में आ जाता है तब हमें उसको क्या करना पड़ता है, क्लीन करना पड़ता है। उसके बाद आता है कि as compare to fresh river water sea water contains 20% less oxygen, कि हमारे पास सी वाटर में जो क्या होती है कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन लेस होती है। The presence of free ammonia in sewage is detected by boiling. अगर हमने, हमने फाइंड आउट करना है कि हमारे पास फ्री अमोनिया सीवेज में प्रेजेंट है या नहीं, उसको हम कैसे करते हैं, सीवेज को बॉयल करते हैं। उसके बाद the ratio of ultimate biochemical oxygen demand to five day biochemical oxygen demand is three by two. Five day biochemical oxygen demand के बीच का रेशियो कितना होता है, थ्री बाई टू होता है। For non scouring velocity five metre per second the type of sewer generally used, generally preferred to is glazed brick sewer. जब हमारे पास जो वेलोसिटी है इससे ज़्यादा एक्सीड हो जाएगी तब हम क्या करते हैं, ग्लेज्ड ब्रिक सीवर्स का यूज़ करते हैं। इससे कम अगर हमारे पास आ जाएगी उसके लिए हम कंक्रीट सीवर्स वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें आ जाता है कंक्रीट सीवर्स आर सूटेबल। वही मैंने आपको पहले ही बोला था कि जब इसकी वेलोसिटी इसके रेंज में लाई करेगी तो हम क्या करेंगे, कंक्रीट सीवर्स का यूज़ करेंगे। A manhole is classified as shallow if its depth are, ये हमने सारी वो डिस्कस की है। अगर इसकी डेप्थ इतनी होगी तब उसको शैलो, इससे ज़्यादा होगी 90 से 150 के बीच में आ गया मीडियम या नॉर्मल, उससे ज़्यादा आ गया तो हमारे पास क्या होगा, जो है डीप आ जाएगा। एग शेप सीवर का एरिया हम कैसे निकालते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, eighteen plus five five upon thirty two into D का स्क्वायर। ओवरऑल डेप्थ अगर हमने निकालनी होगी एग शेप सीवर की, वो क्या होती है 1.5 से लेकर 1.65 इंटू डी। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसमें दो डायमीटर होते हैं, <coughs> डी डैश हो हमारे पास किसी बराबर होता है zero point four eight four into D. अब डी डैश हमारे पास है क्या, top horizontal diameter of an equivalent egg shaped sieve. अब जो हमारे पास एग शेप्ड सीवर आपने देखी होगी वो बॉटम से उसका डाया कम होता है और टॉप से इसका क्या होता है, ज्यादा होता है। तो डी डैश वहाँ पे क्या माना जाता है, जो ऊपर वाला डाया होगा उसको माना जाता है डी डैश। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जिसमें आ जाता है maximum threshold number permitted to indicate order of public supply is 3। Maximum threshold number कितना होना चाहिए हमारे पास, 3 हमारे पास जाता है dead storage of reservoir generally provided for its for silt deposition during its life time is generally kept. हमारे पास जो डेड स्टोरेज है most important point examination point of view से कि डेड स्टोरेज जो पानी में मतलब इतनी पा, इतना पानी स्टोर रहना ही रहना चाहिए किसमें, रिजर्वायर में, तो वो कितना होता है वन बाई फोर्थ ऑफ टोटल। जो टोटल अगर सपोज करो 10 लीटर उसकी डिस्चार्ज कैपेसिटी है तो उसका वन बाई फोर्थ अगर हम निकालेंगे 2.5 लीटर उसमें स्टोर रहना ही रहना चाहिए डेड स्टोरेज के लिए। तो लास्ट पॉइंट जिसमें आ जाता है हमारे पास कॉलरा, ये एक डिजीज है किसकी वजह से कॉज होती है, विब्रियो कोमा की वजह से ये कॉज होता है। ये वाटर बॉर्न डिजीज हमने सारे डिटेल में डिस्कस की है। तो मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि जितने पॉइंट्स मैंने आपको इसमें ये मार्क करवाए, अगर इनमें से आप आधे भी लर्न करके जाओगे, आधे भी फिलहाल अगर आप सारे ही करोगे, मैं आपको श्योरिटी दूंगा 5 या 6 क्वेश्चन जो है इन पॉइंट्स में से आएंगे। I am 100% श्योर। ये, ये पॉइंट जो मैंने निकाले हैं ये सिर्फ एक ही किसी एक बुक से नहीं निकाले हुए हैं, ये कम से कम मैंने जो है 5-6 बुक्स कंसल्ट की है, गेट की बुक्स कंसल्ट की है, एसएससी की बुक्स कंसल्ट की है, जेकेएसएसबी की बुक्स कंसल्ट की है, उनमें से ये पॉइंट्स मैंने फाइंड आउट करके ये पूरी जो है इतने पॉइंट्स बनाए हैं। बिसाइड्स डैट जो भी मैं हर सब्जेक्ट का आपको सिलेबस जो है 30% सिलेबस प्रोवाइड करूंगा वो मैंने किसी एक पर्टिकुलर बुक से जो है फाइंड आउट नहीं किया है। It's I have dried this these points at least after consulting 2 और 3 बुक्स। तो ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। I am sure कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैंने सर्वेइंग के कंप्लीट लेक्चर्स अवेलेबल हैं सेपरेट प्लेलिस्ट में, आप जाके उनको देख सकते हैं। और मेरी इन वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि वो जो है वो भी प्रिपेयर कर सकें। So thank you so much and keep supporting me.
Thanks for watching Unique Engineering Tips. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। और प्रीवियस वीडियोस जितनी मैंने अपलोड की है उनकी जो पीडीएफ्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, तो आप वहां से उनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.